मैंने असुर शब्द की व्याख्या पर एक ब्लॉग लिखा था, जिसमें स्पष्ट लिखा था कि यदि किन्हीं संदर्भों में मेघों के लिए असुर शब्द इस्तेमाल हुआ है तो उसका अर्थ शक्तिशाली और प्राणवान के अर्थ में हुआ है। प्रमाण के तौर पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह के संदर्भ वहाँ लगा दिए थे, लेकिन वो काफ़ी नहीं था। इस बीच हमारे अपने समुदाय के श्री आर एल गोत्रा जी ने काफ़ी छानबीन करने के बाद जोशुआ जे मार्क के एक शोध आलेख का लिंक भेजा, जिसे पढ़कर असुर शब्द के कई आयाम खुलते नज़र आए। मालूम पड़ा कि शब्दावलियों में चाहे कितनी भी भिन्नता हो, सभी धर्मों के मूल में वे तत्व मौजूद हैं जो असुर से संबंधित व्याख्याओं के बिना अपनी वास्तविक संपूर्णता खो बैठते हैं। भारतीय मानस के संदर्भ में असुर का निकटतम पर्यायवाची शब्द राक्षस है। राक्षस यानी रक्षक, राक्षस जो रक्षा करता है। ज़ाहिर है कि रक्षक को शक्तिशाली और प्राणवान होना ही चाहिए। इस श्रेणी में आए कई नाम आपको पौराणिक साहित्य में मिल जाएँगे, जैसे वृत्र, रावण, कृष्ण, हिरण्यकश्यप, महाराजा बलि, कंस, प्रहलाद आदि। इन नामों से आप जान सकते हैं कि पुराण पंथियों ने असुर और राक्षस की एक नकारात्मक तस्वीर भी बना दी है, जो उनकी कथाओं में ऐसे चरित्र या वो टोटेम भी हो सकता है, को खलनायक के रूप में प्रस्तुत करती है और पुराण पंथियों के टोटमों को श्रेष्ठ सिद्ध करती है। कहानियों से लगता है कि वृत्र और इंद्र किन्हीं दो विरोधियों के अपने अपने टोटेम हैं, जिनके युद्धों की कहानियाँ गढ़ी गई हैं। संभव है वो पौराणिक कहानियाँ बहुत पुरानी ना भी हों, जिनमें दो या अधिक समूहों के बीच संघर्ष दिखाया जाता है। वो युद्ध उनके परस्पर हितों की रक्षा के लिए सदियों से लड़े गए निरंतर युद्धों जैसा है। उन कहानियों में कुछ समूह बिखरते और कुछ जुड़ते जाते हैं, जिससे युद्ध का अंजाम तय होता है। टोटम क्या है? विकिपीडिया में टोटम की परिभाषा इस प्रकार की गई है। गणचिन्हवाद या टोटम प्रथा, टोटेमिज्म, किसी समाज के उस विश्वास को कहते हैं जिसमें मनुष्यों का किसी जानवर, वृक्ष, पौधे या अन्य आत्मा से संबंध माना जाए। टोटेम शब्द ओजिब्वे नामक मूल अमेरिकी आदिवासी कबीले की भाषा के ओतोतेमन से लिया गया है, जिसका मतलब अपना भाई, बहन, रिश्तेदार है। इस नज़रिए से देखें तो असुर एक साधारण टोटेम से शुरू होता है और आगे चलकर शक्तिशाली राजसत्ता का प्रतीक बन जाता है। धर्म और राजनीति के घालमेल के मूल में यही तत्व और तथ्य मौजूद है।